समीकरण यानी कि एक्सप्रेशन शून्य जमा y जमा ऋणात्मक यानी कि नेगेटिव सात को हल करें। जब y का मान ऋणात्मक तीन और y का मान शून्य और y का मान सात हो। आइए देखें कि y का मान ऋणात्मक तीन रखने पर इस समीकरण यानी कि एक्सप्रेशन का मान क्या होगा। तो ये हो जाएगा शून्य जमा ऋणात्मक तीन जमा ऋणात्मक सात। किसी भी संख्या में शून्य जोड़ने और घटाने पर उस संख्या के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, इसलिए आप इस शून्य को अनदेखा कर सकते हैं। तो अब यह समीकरण हो जाएगा ऋणात्मक तीन जमा ऋणात्मक सात। इसे हल करने के लिए हम यहाँ संख्या रेखा यानी कि नंबर लाइन का प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम संख्या रेखा के बिना हल करना चाहें तो हम कह सकते हैं कि ऋणात्मक तीन शून्य से तीन अंक छोटी संख्या है, इसलिए अगर हम इसमें ऋणात्मक सात जोड़ेंगे तो ये ऋणात्मक तीन से सात अंक और छोटी संख्या हो जाएगी, यानी कि ऋणात्मक दस ऋणात्मक तीन से भी छोटी संख्या होगी। या फिर दूसरे तरीके का प्रयोग करके हम संख्या रेखा यानी कि नंबर लाइन खींच लेते हैं, क्योंकि संख्या रेखा द्वारा समझना हमेशा आसान होता है। ये शून्य है, हम इसमें ऋणात्मक तीन जोड़ रहे हैं और फिर इसके बाद ऋणात्मक सात जोड़ रहे हैं। ऋणात्मक सात के लिए हम ऋणात्मक तीन के सात स्थान बाईं ओर चलेंगे, तो ऋणात्मक सात जोड़ने पर ऋणात्मक तीन से ऋणात्मक सात तक इस तीर की लंबाई कितनी है? ऋणात्मक सात का परम मान यानी कि एब्सोल्यूट वैल्यू सात है और यही इस तीर की लंबाई है। लेकिन हम यहाँ बाईं ओर जा रहे हैं। इस तीर की लंबाई तीन है क्योंकि ऋणात्मक तीन का परम मान तीन है। यहाँ पर हम एक बार तीन स्थान बाईं ओर जा रहे हैं और फिर सात स्थान बाईं ओर जा रहे हैं, यानी कि कुल दस स्थान बाईं ओर जा रहे हैं। यह दूरी ऋणात्मक सात के परम मान को प्रदर्शित करती है और यह दूरी ऋणात्मक तीन के परम मान को प्रदर्शित करती है। इसलिए हमने यहाँ ऋणात्मक तीन और ऋणात्मक सात के परम मान को जोड़ा है। लेकिन क्योंकि हम यहाँ शून्य के बाईं ओर जा रहे हैं, इसलिए इन दोनों का जोड़ ऋणात्मक दस है। तो अगर चिन्ह या साइन समान हो तो हम दोनों संख्याओं के परम मान यानी कि एब्सोल्यूट वैल्यू को जोड़ सकते हैं और शून्य से बाईं ओर होने के कारण यहाँ उत्तर ऋणात्मक होगा। इसलिए y का मान ऋणात्मक तीन होने पर इस समीकरण का उत्तर ऋणात्मक दस है। आइए देखें कि y का मान शून्य होने पर उत्तर क्या आता है। Y का मान शून्य रखने पर यह समीकरण यानी कि एक्सप्रेशन हो जाएगा शून्य जमा शून्य जमा ऋणात्मक सात।
किसी भी संख्या में शून्य जोड़ने पर उस संख्या के मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए इस समीकरण का उत्तर है ऋणात्मक सात। और अब देखते हैं कि समीकरण में y का मान सात रखने पर उत्तर क्या आता है। तो y के स्थान पर सात लिखने पर यह समीकरण हो जाएगा शून्य जमा सात जमा ऋणात्मक सात। हम इसे दो तरह से हल कर सकते हैं। हम इसे शून्य जमा सात घटा सात लिख सकते हैं, तो यह हो जाएगा सात घटा सात यानी कि शून्य। दूसरे तरीके से हल करने के लिए हम संख्या रेखा यानी कि नंबर लाइन खींच लेते हैं। ये शून्य है और हम सात पर हैं। सात शून्य के दाईं ओर है और हमें इसमें ऋणात्मक सात जोड़ने हैं, इसलिए हम सात स्थान बाईं ओर चलेंगे। सात के बाईं ओर सात स्थान की दूरी पर शून्य है, यानी कि हम दोबारा शून्य पर पहुंच जाते हैं, इसलिए इसका उत्तर है शून्य।